Hi everyone, Tapus corner में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक Breakfast Recipe धनिया पत्ता का पराठा और आलू की सब्जी। तो चलिए इन दोनों रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो एक बोल में हम 2 कप गेहूं का आटा ले लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे 1 टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून सूखे अदरक का पाउडर और हाफ टी स्पून गार्लिक पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर 2 कप धनिया पत्ता लिया है और इसे अच्छे से धो के बारीक काट लिया है। और अब हम धनिया को डाल के आटे के साथ अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम 3 टेबलस्पून तेल डाल के और एक बार मिला लेंगे। मिलाने के बाद पानी डाल के आटे को गूँथ लेंगे। तो ये देखिए, मैंने आटे को अच्छे तरीके से गूँथ लिया है। अब हम इसे ढक के 15 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम आलू का सब्जी बना लेंगे। और मैंने यहाँ पर 4 मीडियम साइज का आलू लिया है और इसे हम पहले ही बॉईल कर लिया है। तो मैंने यहाँ पर एक पैन में 3 बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। फिर हम 1 चम्मच 5 फोड़न, 3 हरी मिर्च देके बॉईल किया हुआ आलू को डाल देंगे। अब 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाल के आलू को तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू तेल में थोड़ा फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच टोमेटो सॉस। आप टोमेटो सॉस को आलू के साथ अच्छे से मिला लेंगे। तो टोमेटो सॉस आलू के साथ अच्छे से मिल गया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। उसके बाद हम 1 चम्मच नमक डाल देंगे और 1 बड़े चम्मच कसूरी मेथी को हाथों में ऐसे क्रश करके डाल देंगे।
अब इसे ढक्कन देके लो फ्लेम पे 5 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो 5 मिनट हो चुका है और सब्जी भी बनके तैयार हो गया है। अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ये सब्जी बनने में कम टाइम लेता है और इसे आप पूरी पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। अब 15 मिनट हो चुका है और अब हम इस आटे से लोई बना लेंगे और इसको रोल कर लेंगे। यहाँ पे हम पराठा को बेलने के लिए सूखा आटा लिए हैं। तो लोई को पहले हम सूखे आटे से डस्ट कर लेंगे और फिर इसे हम बेलेंगे। अब हम थोड़ी सी तेल इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे। फिर हम इसे फोल्ड करके इसके ऊपर भी तेल लगा लेंगे और इसे अब हम ट्रायंगल शेप में बेल लेंगे। ऐसे करके हम सारे पराठे को बेल लिए हैं और अब हम इसे सेंक लेंगे। और एक पराठा मैंने गरम तवे के ऊपर डाल दिया है और नीचे के साइड को 2 मिनट के लिए अभी सेकना है। पराठे को लो या तो मीडियम फ्लेम पर ही सेकिएगा, हाई फ्लेम पे मत सेकिएगा। तो देखिए पराठा अच्छे से सीख चुका है। अब हम पराठे के ऊपर ऑयल लगा देंगे और इसी तरीके से आप दोनों साइड्स को उलट-पलट करके पराठा को सेक ले और एक अच्छा सा पराठा सेक कर तैयार हो जाएगा। ऐसे करके हम बाकी पराठा को भी तैयार कर लेंगे। तो देखिए धनिया पत्ता का पराठा और साथ में आलू की सब्जी बनके तैयार हो गया। आप इसे ब्रेकफास्ट, डिनर कभी भी ले सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें।